नमस्कार। कल जो ग्रुप पे आपके साथ वीडियो शेयर किया गया था उसमें हमने राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश का अध्ययन किया। आप सभी जानते हैं कि हम आपके कोटा विश्वविद्यालय के द्वितीय वर्ष भूगोल के द्वितीय प्रश्न पत्र राजस्थान के भूगोल का अध्ययन कर रहे हैं और हम जो टॉपिक अभी कर रहे हैं वो है राजस्थान के भौतिक प्रदेश। इससे पहले आपने राजस्थान के धरातलीय स्वरूप का अध्ययन किया था और उस धरातलीय स्वरूप में हमने राजस्थान के चार भौतिक प्रदेशों का एक संक्षिप्त सा इंट्रोडक्शन प्राप्त किया था। और अब हम राजस्थान के जो चारों भौतिक प्रदेश हैं उनका एक विस्तृत अध्ययन करेंगे। और उस विस्तृत अध्ययन में कल हमने राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश का वीडियो के द्वारा अध्ययन किया और आज हम उसका एक रिटन रिवीजन करते हैं। तो आज हम रिटन रिवीजन में शुरू करते हैं राजस्थान का पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश। अरावली श्रेणी के पश्चिम में एक शुष्क एवं अर्धशुष्क मरुस्थलीय प्रदेश है, जहां विस्तृत क्षेत्रों में बालू का स्तूपों का विस्तार मिलता है। यह एक रेतीला मैदान है। इस संपूर्ण क्षेत्र को थार मरुस्थल के नाम से या भारत के विशाल मरुस्थल के नाम से भी जाना जाता है। कई बुक्स में आपको ये the great Indian desert के नाम से भी मिलेगा। तो आपको समझना है कि the great Indian desert, Bharat का विशाल मरुस्थल, थार मरुस्थल या पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश, यह सब एक ही प्रदेश के नाम हैं जो शुष्क अर्धशुष्क जलवायु वाला प्रदेश अरावली श्रेणी के पश्चिम में राजस्थान में स्थित है। इसके अंतर्गत हम बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर, पाली, जालौर, नागौर, सीकर, चूरू, झुंझुनू, हनुमानगढ़ और गंगानगर जिले के क्षेत्रों को सम्मिलित करते हैं। इस क्षेत्र में परमो कार्बोनिफेरस युग में समुद्र का विस्तार था। कालांतर में जलवायु परिवर्तनों की वजह से समुद्र पीछे हटता गया और शुष्क दशाओं का विस्तार होता चला गया।
इस क्षेत्र में रेत का प्रमुख स्रोत वायु द्वारा जमाव है। यह एक आंतरिक जल प्रवाह का क्षेत्र है, मतलब यहाँ की जो प्रमुख नदियाँ या जलधाराएं हैं वो वर्षा काल में वर्षा होने पर बहती हैं और फिर जब शुष्क मौसम आता है तो वो भूमि में या तो विलीन हो जाती हैं या वहीं किसी स्थानीय झील में समा जाती हैं। यहाँ जैसा अभी हमने देखा कि यहाँ पे बालू का स्तूपों का विस्तृत विस्तार है, तो ये जो बालू का स्तूप हैं ये जनरली अर्धचंद्राकार, अनुप्रस्थ और देशांतरीय स्तूप हैं। इस क्षेत्र का सामान्य ढाल पूर्व से पश्चिम तथा उत्तर से दक्षिण की ओर है और उत्तरी और पूर्वी क्षेत्रों में जो औसत ऊंचाई है वो समुद्र तल से लगभग 300 मीटर है, जो कि दक्षिणी और पश्चिमी क्षेत्रों में रन के कच्छ, जो हम कच्छ का रण जिसे कहते हैं या सिर्फ रन भी कहते हैं, उस क्षेत्र तक यह नीचे होती जाती है और समुद्र तल के करीब आ जाती है। इस पूरे क्षेत्र को, या जैसे कि हम कहें कि पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश को अपने धरातलीय स्वरूप के अनुसार चार उप विभागों में विभाजित किया जाता है। शुष्क रेतीला प्रदेश, लूनी बेसिन, शेखावाटी या बांगड़ प्रदेश और घग्गर का मैदान। शुष्क रेतीला प्रदेश जो कि पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश का प्रथम उप विभाग है। 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा के पश्चिम में जो थार मरुस्थल का क्षेत्र स्थित है, मतलब इस के पश्चिम का जो क्षेत्र है उसमें ऑन एन एवरेज वर्ष में 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है। इस, इसका मतलब यह एक शुष्क क्षेत्र है। इसके अंतर्गत बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर और पश्चिमी चूरू जिले सम्मिलित किए जाते हैं। इस क्षेत्र में रेत के टीलों का दूर-दूर तक जमाव पाया जाता है। सामान्यतः ये टीले 30 से 60 मीटर तक की ऊंचाई के हैं और इनकी लंबाई डेढ़ से लेकर के पाँच किलोमीटर तक पाई जाती है। बाड़मेर और जैसलमेर ज़िले में अर्धचंद्राकार टीले पाए जाते हैं और यहाँ पर ज़्यादातर स्थानांतरित बालिका स्तूप हैं, मतलब वायु के साथ साथ ये अपना स्थान परिवर्तित करते रहते हैं। और क्योंकि ये वायु के साथ साथ अपना स्थान परिवर्तित करते हैं तो इसमें अधिकांश स्तूपों की दिशा दक्षिणी पश्चिमी हवाओं के अनुरूप पाई जाती है। इस प्रदेश की दूसरी प्रमुख संरचना है उच्च चट्टानी संरचना का मैदानी भाग, जो कि पोखरण, जैसलमेर और रामगढ़ के क्षेत्रों में मिलता है। यहाँ पर ग्रेनाइट, सैंडस्टोन और लाइमस्टोन के जमाव पाए जाते हैं और इन चट्टानों के और बालू का स्तूपों के बीच का जो निचला भाग है वहाँ पर खारे पानी के जमाव और दलदली संरचना देखने को मिलती है। लूनी बेसिन पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश का सेकंड सब डिवीजन है या दूसरा उपविभाग है। यह पश्चिमी राजस्थान के सबसे निचले क्षेत्रों में है और पाली, जालौर, सिरोही, जोधपुर तथा दक्षिण नागौर जिलों में स्थित है। लूनी नदी अजमेर के निकट अरावली पहाड़ियों से निकलती है। दक्षिण पश्चिम दिशा में बहती हुई यह कच्छ के रण में समाहित हो जाती है। इसकी अनेक सहायक नदियां हैं जिनमें जवाई और सूखड़ी नदी मुख्य हैं। लूनी और उसकी सभी सहायक नदियां वर्षाकालिक नदियां हैं जिनमें वर्षा काल में ही जल रहता है। नदी घाटी के आसपास के क्षेत्रों में पर्याप्त पानी मिलने से उपजाऊ महीन बालू, जलोढ़ और दोमट मिट्टी के मिश्रित जमाव पाए जाते हैं। संपूर्ण बेसिन मैदानी है जिस पर पश्चिमी सीमांत क्षेत्र में बालू का स्तूपों और बालू का जमाव पाया जाता है। सिंचाई की उपलब्धता और जल उपलब्धता जहाँ भी अवेलेबल होती है वहाँ पर कृषि कार्य किया जाता है।
पंचपदरा, कपराना, सनवरला खारे पानी के गर्त हैं और इन क्षेत्रों के निकट यहाँ पे लवणीय मृदा पाई जाती है और इस लवणीय मृदा के कारण यहाँ की बहुत सी मृदा कृषि के लिए अनुपयुक्त भी होती जा रही है। मतलब लवणीयता इस उपजाऊ क्षेत्र की एक प्रमुख समस्या के रूप में उभर रही है। बांगड़ या शेखावाटी प्रदेश थार मरुस्थल का तीसरा उपविभाग है। लूनी बेसिन के उत्तर में राज्य की उत्तर पूर्वी सीमा तक यह एक आंतरिक जल प्रवाह का क्षेत्र है। इसके अंतर्गत झुंझुनू, सीकर, चूरू और उत्तरी नागौर जिले आते हैं। यह प्रदेश मध्यम से निम्न ऊंचाई के बालू का स्तूपों से युक्त एक रेतीला मैदान है। यहाँ अधिकांशतः अर्धचंद्राकार बालू का स्तूपों का विस्तार पाया जाता है, किंतु कहीं-कहीं देशांतरीय बालू का स्तूप भी मिलते हैं। मतलब यह बालू का स्तूपों से युक्त एक रेतीला मैदान है। यहाँ कोई बड़ी नदी नहीं है, अपितु छोटी-छोटी अंतःप्रवाही धाराएं हैं जो वर्षा काल में वर्षा के पानी से निकलती हैं और कुछ दूर बहकर शुष्क मौसम में विलुप्त हो जाती हैं। मतलब यह एक आंतरिक जल प्रवाह का क्षेत्र है। यह एक क्योंकि आंतरिक जल प्रवाह का क्षेत्र है तो यहाँ पर कई लवणीय गर्त भी पाए जाते हैं, जिनमें प्रमुख हैं डीडवाना, कुचामन, सुजानगढ़। पर इन सबसे जो मेजर और फेमस है वो है सांभर झील, जो संपूर्ण भारत में अपने नमक उत्पादन के लिए विख्यात है। थार मरुस्थल का चौथा उपविभाग जो हम आंतरिक संरचना को देख करके कर सकते हैं वो है घग्गर का मैदान। यह गंगानगर हनुमानगढ़ जिलों के क्षेत्र को घेरता है और राजस्थान के उत्तर में गंगानगर हनुमानगढ़ जिलों में विस्तृत है। घग्गर, सरस्वती, सतलज नदियों द्वारा शिवालिक पहाड़ियों से लाकर जमा की गई सामग्री के द्वारा इस मैदान का निर्माण हुआ है और कालांतर में जब जलवायु परिवर्तन हुए तो यह क्षेत्र शुष्क होता गया और फिर पश्चिम की ओर से आने वाली वायु के साथ जो रेत आई उसने इस पर अपना फैलाव प्रारंभ प्रारंभ कर दिया।
सरस्वती नदी अब विलुप्त हो गई है और जलोढ़ सामग्री भी कई स्थानों पर वायु से लाई गई रेत के द्वारा ढक गई है। अब यह प्रदेश एक रेतीला मैदान है जिसमें बालू का स्तूप और छोटी पहाड़ियाँ छितराई हुई मिलती हैं। इस क्षेत्र की वर्तमान समय में प्रमुख नदी घग्गर है, जिसमें प्रतिवर्ष वर्षा काल में बाढ़ आ जाती है। घग्गर का विस्तार हनुमानगढ़, सूरतगढ़ और अनूपगढ़ होते हुए पाकिस्तान तक है। इस क्षेत्र में गंग नहर और इंदिरा गांधी नहर के विकास के बाद सिंचाई सुविधाओं का विस्तार हुआ है और इन सिंचाई सुविधाओं की वजह से यह राजस्थान का एक कृषि प्रधान प्रदेश हो गया है और प्रमुख कृषि उत्पादन क्षेत्र है ये हमारे राज्य का। इस कृषि उत्पादन की वजह से और सिंचाई सुविधाओं की वजह से इस क्षेत्र का मरुस्थलीय भूदृश्य भी परिवर्तित हो गया है। तो राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश को अगर हम विस्तृत रूप से अध्ययन करें तो उसकी धरातलीय संरचना के अनुसार चार प्रमुख उपविभागों में हम विभाजित कर सकते हैं। पश्चिमी रेतीला मैदान, लूनी बेसिन, बांगड़ या शेखावाटी प्रदेश और घग्गर का मैदान। और आज हमने इन चारों के साथ साथ पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश का एक रिटन रिवीजन किया। धन्यवाद।